Commandos आज के ट्रेडिंग सेशन में, आज के एक्सपायरी में आपको प्रॉफिट हो, इसलिए मैं अर्जेंट में ये वीडियो बना रहा हूँ और ट्रैवलिंग में था इसलिए मुझे ज़्यादा समय नहीं दे पाया। लेकिन यहाँ पे देखिए, ये जो हमने 75 मिनट का जो टाइम फ्रेम है इसको देखिए, यहाँ पे आपको क्लियरली इंडिकेशन मिल रहे होंगे कि यहाँ पे 37,326 ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है और हमारा जो एनालिसिस के हिसाब से चल रहा है। और जब मैंने कल का बोला है 8 अप्रैल दोपहर को 12 बजे तक जैसे निफ्टी में हमने टारगेट निकाला है तो इसमें भी निकल सकता है। तो इसके लिए एक स्ट्रॉन्ग बाउंस ऊपर की तरफ देना पड़ेगा निफ्टी को। और सारे लोग अभी बेरिश है, एस जी एक्स निफ्टी भी अभी मोर देन 100 पॉइंट्स डाउन है, गैप डाउन हो रहा है कंटिन्यू। और यही होता है कि सारे लोग जब हम बेरिश होते हैं, सारे लोग बेरिश होते हैं तब हम बुलिश हो जाते हैं, और सारे बेरिश बुलिश हो जाते हैं तब हम बेरिश हो जाते हैं। तो इसीलिए सारे Chart Commandos प्रॉफिट में होते हैं और बाप हमारे साथ है तो डरने की क्या बात है। तो यहाँ पे 37,326 ये इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। अगर गैप डाउन होके यहाँ पे अगर एक रिवर्सल मिल जाता है हमें तो बहुत बहुत और बहुत बढ़िया ट्रेड रहेगा एक्सपायरी वाला, तो मज़ा आने वाला है उसमें। और दूसरा एग्जैक्ट इंट्राडे के हम टारगेट देखने की कोशिश करें तो ये मैंने 5 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन किया है। यहाँ पे आपको अगर यहाँ पे गैप डाउन भी मिलता है और 37,394 यानी 400 पकड़ लो आप इस एरिया से, या ये जो नीचे दो लेवल दिए इस एरिया से अगर बुलिश प्रेशर की कैंडल मिलती है तो हम यहाँ पर लॉन्ग का प्लान करेंगे। सारे लोग गैप डाउन के बाद और शॉर्ट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक लॉन्ग का बेस्ट ट्रेड मिलेगा जो 37,394 के आसपास आसपास से रिवर्सल मिलेगा, या उससे भी अगर डाउन होता है तो भी हम यहाँ पे बाइंग का ट्रेड ढूंढने की कोशिश करेंगे। ये सारे लेवल्स हैं। लेकिन 37,114 ये अगर लेवल ब्रेक हो जाता है तो फिर हम बेरिश होंगे और फिर हम दूसरा प्लान करेंगे कि कैसे सेलिंग में हम कमा सकते हैं, राइट। और ये गैप डाउन ना ओपन होके इधर ही साइडवेज ओपन होके ये लेवल ब्रेक कर देता है 37,860 की, तो फिर बहुत मज़ा आएगा। और यहाँ पे इस ब्रेक के बाद जैसे मैंने आवरली में टारगेट्स दिए हैं उस हिसाब से ऊपर के टारगेट भी यहाँ पे आ सकते हैं। एक्सपायरी के दिन कभी भी ध्यान रखिए, रिवर्सल ट्रेड लेना है, क्योंकि प्रीमियम बहुत डाउन हो जाता है उस टाइम पे। स्मार्ट मनी स्मार्ट मनी एक्यूमुलेट करता रहता है उस ऑप्शन को। तो लेकिन बहुत बार आपने देखा होगा कि हमने ऑप्शन में ट्रेड लेने के बाद थोड़ा और भी नीचे जाता है और उसके बाद वो कुत्ते की तरह भाग के हमें है कि नहीं two hundred, four hundred, ten hundred, one thousand percent के भी रिटर्न देता है। तो ये स्ट्रेटजी होनी चाहिए, है कि नहीं। हमें टॉप पे नहीं बाय करना है, हमें डिप में बाय करना है और उस हिसाब से करना है। और कमांडो लाइव ट्रेडिंग में जो भी स्टूडेंट है कॉन्ग्रेचुलेशन, और हम आज मिलके बहुत मज़ा करेंगे। आइए मिलेंगे ठीक 9 बजे, तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसते रहिए, यूं खुशियाँ बांटते रहिए friends. Bye bye for now.